अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे कि कंपास की मदद से triangle के एल्टीट्यूड्स को कैसे ड्रॉ किया जाता है। लेकिन उससे पहले आ, हम बात करेंगे altitude of triangle वो किसे कहा जाता है, और उसके बाद हम कंपास की मदद से triangle के एल्टीट्यूड को ड्रॉ करना सीखेंगे, और उसके बाद हम concurrency of altitude of triangle वो किसे कहा जाता है वो उसके ऊपर बात करेंगे, और एंड में orthocentre of triangle क्या होता है एल्टीट्यूड के हवाले से उसके ऊपर बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं altitude of triangle के ऊपर। तो स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को एक triangle नज़र आ रही है। हर triangle के आप लोग जानते हैं कि थ्री कॉर्नर्स होते हैं और geometry के अंदर इन कॉर्नर्स को vertex कहा जाता है। आ, तो एल्टीट्यूड बोलते हैं किसी भी triangle के vertex से या कॉर्नर से एक सीधी लाइन ड्रॉ करो ऑपोजिट साइड तक triangle के। तो ये जो लाइन ड्रॉ की है इस लाइन को बोलते हैं एल्टीट्यूड। इसको perpendicular भी कहा जाता है, ठीक है। तो किसी भी triangle के अंदर थ्री कॉर्नर्स होते हैं तो थ्री एल्टीट्यूड ड्रॉ किए जा सकते हैं। लेकिन एल्टीट्यूड दोबारा से बता रहा हूँ एक ऐसी line segment का नाम है जो कि एक कॉर्नर से ऑपोजिट साइड तक स्ट्रेट ड्रॉ की जाती है। बाकी क्वेश्चन करेंगे तो आप लोगों को उसके अंदर समझ में आ जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो इसके बाद अब बात करेंगे एल्टीट्यूड की। तो आर से पहले एल्टीट्यूड ड्रॉ कर लेते हैं। तो कंपास को आर के ऊपर सेट करते हैं। इसकी कॉर्नर are पे मैंने एक नोक को रख दिया। तो आपने कंपास को इतना ओपन करना है कि आ, जो आ, जहाँ पे ये यानी यहाँ से एल्टीट्यूड ड्रॉ करना है इसके ऑपोजिट साइड पे आ, दो जगह कंपास लाइन को कट कर सके पी क्यू को, ऑपोजिट साइड को, एक इधर से और एक इधर कहीं से। तो बाकी आपकी मर्जी है, बस टारगेट ये दो जगह से कट होना चाहिए। तो एक इधर से होती है और एक इधर से होती है। आ, तो इससे तो कम मैं करूँगा तो थोड़ा कम करके देख लेते हैं। तो ये थोड़ी सी कम हो गई। अब देखते हैं इधर से इधर से थोड़ी सी ज़्यादा कर लेते हैं ताकि आप लोगों को पता तो चले दो जगह से कट हुई है। अगर इधर से करूं तो आ, एक इधर से हो रहा है और एक इधर से हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अब मैं एक दो आर्क लगा लेता हूँ। तो ये एक आर्क यहाँ पे लग गई, ठीक है, और इसको रोटेट करते हैं और एक आर्क लग जाएगी इधर, ठीक है, आ, यस इधर। इसके बाद इस कंपास को हटा देते हैं। तो ये दो आर्क लग गई। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस कंपास को ऐसे रोटेट करते हैं। रोटेट करने के बाद एक बार इधर रख के आर्क लगाएंगे और एक बार इधर रख के आर्क लगाएंगे। और कंपास को कितना खोलेंगे आप, यानी कि अंदाजे से खोल लीजिए कि नीचे दो आर्क जो हैं वो इंटरसेक्ट करें। तो अब मेरा तो स्क्रीन से बाहर जा रहा है हिसाब किताब, थोड़ा छोटा करके ही काम करना पड़ेगा। तो ये एक आर्क मैं इधर लगा लेता हूँ, ठीक है, और इसी कंपास को इतना खुले रहने देना चाहिए दोबारा से, और इधर रखता हूँ दूसरे पॉइंट पे और इसको रोटेट करता हूँ। आ, ये देखिए इधर लग रही है, ठीक है। तो ये एक आर्क इधर आ गई, तो इंटरसेक्ट नहीं हो रही, तो आप इसलिए बड़ी बड़ी लाइन लगाइएगा और फिर रबड़ से मिटाते रहिएगा, ठीक है। मेरे साथ प्रॉब्लम ये है कि मैं इसको रबड़ से रिमूव नहीं कर सकता, सारी ख़त्म हो जाती है। तो मुझे दोबारा से पॉइंट पे सेट करना पड़ेगा और ये इधर से दोबारा से एक आर्क लगानी पड़ेगी। तो ये मैंने दोबारा से आर्क लगा दी। अब आ, इधर इसको हटा दीजिए। हटाने के बाद एक स्केल की मदद से स्केल ले आता हूँ मैं। ये आ गया मेरे पास स्केल। इसको करते हैं थोड़ा छोटा, साथ में करते हैं इसको रोटेट 90 पे, यानी कि ये हो गया। और इधर से इन दोनों को मिला दोगे तो मैं सेट कर लेता हूँ स्केल को। तो स्केल हो गया सेट। सेट होने के बाद इधर से इधर तक तो आप परमानेंट लाइन लगाएंगे और इस, इसके बाद आप डॉटेड से आगे एरो शो कर देंगे, ठीक है। आ, तो ये मैंने शो कर दिया। ठीक इसी तरह अब आ, जो है दूसरे vertex या दूसरे किनारे से हम एल्टीट्यूड ड्रॉ करेंगे। जैसे ये एक एल्टीट्यूड ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो करते हैं, तो स्केल को कर लेते हैं साइड पे। हमें चाहिए होगी कंपास। अब क्यू पॉइंट पे एल्टीट्यूड ड्रॉ करते हैं तो मैं क्या करूँगा, कंपास को रखूँगा क्यू पॉइंट पे और इसको इसका रुख बदल देता हूँ। ये रुख बदल गया। और इसको हमने कंपास को इतना ओपन करना है कि अगेन से, यानी क्यू पॉइंट के अपोजिट साइड ये वाली है पी आर, तो इधर दो जगह कट होना चाहिए, जैसे एक इधर हो गया और एक इधर हो गया। तो चलिए खोलते हैं इस कंपास को और देखते हैं कि यस, इतना थोड़ा सा अगर इससे कम करूँगा तो अब अब होता है नहीं, अब तो बिल्कुल नहीं होता। थोड़ा सा ज़्यादा करूँ तो इधर से कट हो रहा है और इधर से कट हो रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा छोटा करते हैं कि शायद बात बन जाए इतना, यानी इसी पॉइंट पे एक ये इधर हो गया, ठीक है, और एक इधर हो जाएगा, लेकिन ऐसे तो वो मिक्सअप हो जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, इसका एक और हल है, आप आ, स्केल का इस्तेमाल करेंगे, स्केल को दोबारा से इस लाइन पे सेट करेंगे। मैं कर लेता हूँ, सॉरी ऐसे हो जाएगा। इसको रखेंगे यहाँ और बिल्कुल इस लाइन को पी आर को लंबा कर लेंगे। तो ये आ, स्केल हो गया सेट। इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड कर लेते हैं। तो अब जो है आ, यानी कि हमारी बात इजीली बन जाएगी, ठीक है। तो अब आ, इस कंपास को दोबारा से रखते हैं क्यू के ऊपर और अब देखते हैं, अब तो थोड़ा हम ज़्यादा भी ओपन कर सकते हैं ताकि आपको अच्छे से नज़र आए और समझ भी आए। एक इधर लगा कट कर लेते हैं और एक तो इधर हो ही रहा है, ठीक है। तो चलिए करते हैं। आ, एक कट ये हो गया और कंपास को अगर रोटेट करूं तो एक कट आ, इधर हो जाएगा, यहाँ पे करके ऐसे हो गया, ठीक है। इसके बाद आ, इस अब दो कट हो गए। अब इन दो कट्स के ऊपर रखेंगे आप कंपास को और जैसे आ, पहले की तरह एक आर्क लगा देंगे आप इधर, ठीक है। और इसके बाद इस वाले एंड पे रखेंगे कंपास को और इस वाले एंड पे मैंने सेट कर लिया और सेट करने के बाद इसको रोटेट करते हैं और एक आर्क लगा देंगे इधर।
अब जहाँ पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहाँ से इधर लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो चलिए स्केल को सेट करते हैं। तो ये स्केल हो चुका है सेट। सेट होने के बाद क्यू से लेके ऑपोजिट साइड तक तो हम परमानेंट लाइन लगाएंगे और उसके बाद डॉटेड। तो ये यहाँ से मैंने डॉटेड से शो कर दिया, ठीक है। तो इस तरह क्यू का एल्टीट्यूड जो है वो भी आ, मैंने ड्रॉ कर लिया। अब रह गया पी। अब इस vertex से जो है बिल्कुल यहाँ से गुजरेगा तो हमारा क्वेश्चन ठीक है, अदरवाइज ये नहीं है। तो चलिए ये भी चेक करते हैं। तो स्केल को करते हैं साइड पे, आ, ये हो गया साइड पे। आ, हमें कंपास चाहिए, कंपास को रखेंगे क्यू पी पॉइंट पे और इसको हम इतना आ, ओपन करेंगे कि सामने क्यू आर हो। तो ये तो बहुत ज़्यादा खुलेगा। आ, यस, इतना इतना होने के बाद अब देखिए एक इधर ये हो रही है और एक इधर। तो it's mean के मुझे इस, इस लाइन को भी लंबा करना पड़ेगा। तो करते हैं इसको भी लंबा। तो ये पीछे करते हैं, आ, ये आ गया हमारा स्केल। आ, इसको करते हैं ऐसे और इसको मैं स्केल को सेट कर लेता हूँ। आ, ये सी स्केल सेट हो चुका और इस लाइन को जो है थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो I think इतनी काफ़ी है। इसके बाद इस स्केल को हट हटाते हैं दोबारा से। अब कंपास को लेके आते हैं, पी पॉइंट पे रखा। पी पॉइंट पे रखने के बाद इसको रोटेट करते हैं। आ, एक आर्क तो यहाँ पे लग रही है, एक यहाँ पे लग रही है। तो इसको मैं कट कर देता हूँ। इसको मैं कलर चेंज करके कट करता हूँ ताकि आप लोगों को नज़र आए। तो ये मैंने कलर चेंज कर लिया और आप ब्लैक से ही करेंगे, मैं सिर्फ समझा रहा हूँ अच्छे से, आपको समझ में आए इसलिए ऐसा कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक तो ये यहाँ से कट लगा दिया इसको और एक लगाएंगे यहाँ से, ठीक है। तो एक ये यहाँ से कट लगा दिया, ठीक है। दो जगह से इसको कट कर दिया। अब इसके बाद जो है दोबारा से वही काम रिपीट करेंगे। तो कलर दोबारा से मैंने बदल लिया। अब जो है एक इधर कंपास रखेंगे, सॉरी इसको रोटेट करने में मुश्किल होगा इधर से ऐसे, ठीक है। स्केल को कर देते हैं रिमूव और इधर यानी कि इस जगह पे एक आएगी और इधर से आने के बाद यहाँ पे एक आर्क लगा देते हैं, ठीक है। और उसके बाद आ, इस कंपास को उठा के रखेंगे इस वाले के ऊपर और ये मैंने रख दी। इसके बाद एक आर्क लगाएंगे इधर, ठीक है। तो ये I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब स्केल की मदद से ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं। तो ये स्केल कर लिया मैंने सेट। सेट करने के बाद यहाँ से एक परमानेंट लाइन इधर तक लगाएंगे। इधर लगाने के बाद आगे डॉटेड से, तो ये इधर से डॉटेड से मैंने एक रे आ, लगा दी, ठीक है। इसके बाद स्केल का काम ख़त्म। स्केल को यहाँ से हटा देते हैं और अब आप देख सकते हो कि ये आ, तीनों एल्टीट्यूड जो हैं एक पॉइंट से ही गुजर कर जा रहे हैं, ठीक है। आ, तो अगर थोड़ा बहुत फ़र्क भी यहाँ पर हो तो आपने एक ऐसे पेंसिल की मदद से इसको थोड़ा सा गोल कर देना है ताकि चेक आपके थोड़ा सा जो एरर आता है, क्योंकि आता ही आता है, हम ह्यूमन हैं तो थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, लेकिन अगर आप एहतियात से बनाएंगे तो सही बनेगी, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत आ जाए तो ऐसे गोल दायरा सा डॉट सा लगा दें, जैसे मैं आपको लगा के दिखाता हूँ, ये एक डॉट हो गया, ठीक है। तो अब थोड़ा सा एरर आपका छुप जाएगा। तो अब बात कर लेते हैं point of concurrency of triangle के ऊपर। आ, तो ये डॉट जहां पर ये तीनों आ, लाइंस, आ, स्ट्रेट लाइंस जिन्हें हम एल्टीट्यूड बोल रहे हैं आके मिल रही हैं, इनको बोलते हैं पॉइंट ऑफ कंकरेंसी। अब आ, यानी कि एक थोड़ा सा डिफरेंट है, आप डिफरेंस है थोड़ा सा आपको समझना चाहिए कि कंकरेंट और कंकरेंसी में क्या फ़र्क है। याद रखिएगा कंकरेंट जो है स्ट्रेट लाइंस को बोला जाता है। जब भी तीन या तीन से ज़्यादा स्ट्रेट लाइंस आपस में एक पॉइंट पे मिलती हैं तो उन स्ट्रेट लाइंस को बोला जाता है कंकरेंट। और यानी कि अब मैं ये भी बोल सकता हूँ जब कंकरेंट, क्योंकि कंकरेंट लाइंस को ही तो बोलते हैं, जब कंकरेंट या फिर स्ट्रेट लाइंस एक पॉइंट पे मिलते हैं तो उस पॉइंट का नाम पॉइंट ऑफ कंकरेंसी है। और रह गई orthocentre की बात, तो लाइंस कोई से भी हो सकती हैं और वो एक पॉइंट पे मिल सकती हैं और उसको कंकरेंसी बोलेंगे। लेकिन orthocentre का मीन डिफाइन हो जाता है कि जब भी triangle के अंदर एल्टीट्यूड्स एक पॉइंट पे मिलेंगे तो आ, उस पॉइंट को orthocentre कहा जाता है। तो अब आ, एक सवाल आप लोगों के माइंड में आ सकता है कि सर पॉइंट ऑफ कंकरेंसी भी तो है, ये ऑब्वियसली बात है कि ये पॉइंट ऑफ कंकरेंसी भी है और orthocentre भी है। जब पॉइंट ऑफ कंकरेंसी का वर्ड बोलेंगे तो माइंड में ये आता है आ, कि कोई सी भी स्ट्रेट लाइंस आपस में एक पॉइंट पे मिल रही हैं, आ, लेकिन जब orthocentre का वर्ड आएगा तो आपके माइंड में ये आना चाहिए कि ऐसा पॉइंट ऑफ कंकरेंसी है जिसमें लाइंस की बात नहीं बल्कि एल्टीट्यूड्स की बात की जा रही है, ठीक है। इसीलिए जब भी Triangle के एल्टीट्यूड्स एक जगह पे मिलते हैं तो उसको पॉइंट ऑफ कंकरेंसी भी कह सकते हैं हम और orthocentre भी कह सकते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। मजीद ये कि गूगल पे जाके इनके डेफिनेशन को पढ़ोगे तो आपको मेरे कॉन्सेप्ट और अच्छे से समझ में आ जाएगा, या इस वीडियो का ये वाला हिस्सा थोड़ा सा पीछे से देखोगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, कुछ गलत बोला हो या कुछ अनजाने में गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ करिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह अगली वीडियो के अंदर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।